तो student welcome to the channel. देखिए, शायद आपने गौर किया हो या ना किया हो, हमने अपनी कम्युनिटी पोस्ट में पिछले कुछ दिनों से एक शेड्यूल बनाया है कि जब तक आपके JEE mains, NEET या बोर्ड के एग्जामिनेशन है तो आपसे रोज़ कुछ ना कुछ क्वेश्चंस वहाँ पे ज़रूर पूछे जाएं। हमने पिछले तीन चार दिनों में जो क्वेश्चंस आपने आपसे पूछे थे तो वहाँ एक मज़ेदार बात देखने को मिली कि जो करेक्ट आंसर था वो बहुत ही कम बच्चों का करेक्ट आंसर था। रॉन्ग आंसर ज़्यादा बच्चों ने दिए, लेकिन करेक्ट आंसर बहुत कम था। जैसे मैं अपने इस क्वेश्चन की ही बात करूं, सिर्फ और सिर्फ आठ परसेंट बच्चों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। देखिए, जब एग्जामिनेशन इतने नज़दीक आ चुके हैं तो हमें अपनी प्रिपरेशन को, तैयारी को और गहरा करना होगा, मजबूत करना होगा। आंसर गलत होने का कारण है कि आपने कंसेप्ट को अच्छे से रिवाइज नहीं किया और इस वजह से आपका आंसर गलत होता है। और JEE mains NEET यहाँ पर जब आपको एक क्वेश्चन को एक मिनट से कम समय देना होगा, उस एक मिनट से कम समय के अंदर ही आपको सही जवाब इवैल्यूएट करना होगा। यहाँ तो मैं बता रहा हूँ कि भाई ये गलत है, ये सही है, लेकिन उस एग्जामिनेशन में जब आप पेपर दे के आ जाओगे और शाम को आंसर की चेक करोगे तब आपको मालूम पड़ेगा कि आपका जवाब सही था या गलत था। तो खुद को तैयार करना है, प्रिपेयर करना है आपने। एक बार ध्यान रखें, अब हम इन क्वेश्चंस की फ्रीक्वेंसी को और बढ़ाएंगे। तो जैसे जैसे समय मिलता है चैनल पे आइए, इन क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए और इनके आंसर का इंतज़ार ज़रूर कीजिए। अब मैं आपको कुछ चार जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने पिछले दिनों में पूछे थे उनका जवाब बताता हूँ, मेथड बताता हूँ कि किस तरह से आपने उनको सॉल्व करना था। क्वांटम नंबर के बेसिस पे ये क्वेश्चन पूछा गया था और क्वांटम नंबर एक ऐसा कंसेप्ट है जहां बच्चों से गलती होने के चांसेस भरपूर होते हैं, पूरे होते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन पे गौर कीजिएगा। आपसे इस क्वेश्चन पे ये पूछा गया है कि correct set of quantum number for highest energy subshell. इस बात को समझिएगा कि आपसे क्वांटम नंबर इलेक्ट्रॉन के लिए पूछा गया है। इलेक्ट्रॉन का मतलब सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन। ऑर्बिटल के लिए पूछा गया है, ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन भी आ सकते हैं, या सबशेल के लिए पूछा गया है। यहाँ पर quantum number highest energy subshell के लिए आपसे पूछा गया है। हाईएस्ट एनर्जी सबशेल, ये बात ध्यान रखिए, उसके लिए पूछा गया है। अब देखिए, क्रोमियम अगर आपके पास है तो chromium one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S one, three D five, four S one, three D five, ये आपका कॉन्फ़िगरेशन होगा। Four S one, three D five ये कॉन्फ़िगरेशन। और हाईएस्ट एनर्जी सबशेल ऑफबाउ के हिसाब से जानते हैं ना कि एलिमेंट्स को जब अरेंज करते हैं तो वहां पर जो सबसे लास्ट में आता है वही हाईएस्ट एनर्जी सबशेल होता है। तो ये थ्री डी फाइव है highest energy subshell, highest energy subshell. अब आपने इसके लिए एन एल एम एस की वैल्यू लिखनी है कि एन एल और एम एस की वैल्यू क्या होगी, ये आपको बतानी है। अब गौर कीजिए ध्यान से, यहाँ पर आपका सही ऑप्शन मौजूद भी है या नहीं है, इस बात पे भी ज़रा गौर कीजिएगा। ध्यान से देखिए, N principal quantum number N, अब आपके पास है थ्री डी फाइव सब शेल, इस पूरी सब शेल के लिए क्वांटम नंबर लिखना है। ये जो पहले न्यूमेरिक वैल्यू होती है थ्री, ये प्रिंसिपल क्वांटम नंबर को रिप्रेजेंट करता है, तो एन की वैल्यू थ्री हो जाएगी। आगे जो ये अल्फ़ाबेट है डी, ये एजीमुथल क्वांटम नंबर को रिप्रेजेंट करता है और आप जानते हैं एल ज़ीरो एस सब शेल के लिए, वन पी सब शेल के लिए और टू डी सब शेल, तो एल की वैल्यू टू, एम एम होता है जो ऑर्बिटल्स को रिप्रेजेंट करता है। नाउ यहाँ पर डी फाइव, अब डी फाइव का मतलब पांच ऑर्बिटल हैं और पांच अगर ऑर्बिटल हैं तो आप समझ सकते हैं m की value minus L to plus L, यानी minus two to plus two, minus two minus one zero one and two, पांचों ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन हैं, तो ये पांच की पांच ऑर्बिटल इन्वॉल्व होंगे। क्योंकि एक बात ध्यान रखना, आपसे ये नहीं कहा कि हाईएस्ट एनर्जी इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन का नहीं पूछा, सब शेल का पूछा है और सब शेल में पांच ऑर्बिटल प्रेजेंट हैं। और फिर आपसे स्पिन क्वांटम नंबर की वैल्यू। अब आप में से बहुत बच्चे यहाँ पजल हो जाते हैं, अगर एक इलेक्ट्रॉन के लिए स्पिन क्वांटम नंबर पूछते तो एक इलेक्ट्रॉन के लिए तो ये प्लस हाफ माइनस हाफ इस तरह से होता, लेकिन यहाँ तो सब शेल के लिए पूछा गया है और सब शेल में पांच इलेक्ट्रॉन हैं, या तो पांचों क्लॉकवाइज होंगे या पांचों एंटी क्लॉकवाइज होंगे। तो एस की वैल्यू प्लस हाफ इंटू फाइव इस तरह से और माइनस हाफ इंटू फाइव इस तरह से, यानी n is equal to three, L is equal to two, m is equal to minus two to plus two and s is equal to plus half into five और माइनस हाफ इंटू फाइव। देखिए यहाँ पर सामने जो ऑप्शन दिखाए गए हैं इनमें से कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है, नन ऑफ दीज हमारा जवाब यहाँ पर होगा। लेकिन मैक्सिमम बच्चों ने मैक्सिमम बच्चों ने हमारे इस फर्स्ट ऑप्शन को करेक्ट किया, जबकि ये जवाब सही नहीं है। तो क्वांटम नंबर से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो इस बात पे ज़रूर ध्यान रखना है कि कितने इलेक्ट्रॉन के बारे में सबशेल कहा है, उसमें पांच इलेक्ट्रॉन हैं तो पांच। अगर ये थ्री डी फोर होता, थ्री डी फोर होता तो प्लस हाफ इंटू फोर और माइनस हाफ इंटू फोर, उसमें से कोई भी ऑप्शन वहां पे करेक्ट होता। तो इस क्वेश्चन पे आपको इस तरह से ध्यान रखने की ज़रूरत थी। आइए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं यहाँ पर किन बातों का आपको ध्यान रखना था।
ये क्वेश्चन है, which of the following involve Walden inversion. Walden inversion कहाँ होता है? और यकीन मानिए, देखिए इस क्वेश्चन में ना मैक्सिमम जो आंसर थे, मैक्सिमम वो थे S N two reaction, S N two reaction. आप बच्चों को ये बात अच्छे से पता होगी, एस एन वन और S N two reaction. S N two reaction क्या होती है? जो एक ही स्टेप में होती है, जहां पर अक्सर हम इस तरह से दिखाते हैं कि आपके पास ये कंपाउंड है, यहाँ पे लीविंग ग्रुप है और यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल का अटैक होता है। लीविंग ग्रुप बाहर जाता है, न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है। अब क्योंकि पहले हमारा leaving group right hand side पे कनेक्ट था, अब ये लेफ्ट हैंड साइड पे कनेक्ट है, यानी कॉन्फ़िगरेशन उलट गया। एस एन टू अगर आपने नहीं पढ़ा है ना तो हमारे चैनल पे जीओसी की प्लेलिस्ट में पढ़ लो या टाइप करो S N two reaction by Pradeep Sharma, अपने आप उसका पूरा लेक्चर आ जाएगा। लेकिन जो बच्चे अब JEE mains NEET की तैयारी कर रहे हैं, उम्मीद है उनको पता होगा क्या होता है। एक्स बाहर जाता है, न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है और इस तरह से अगर ये राइट हैंड साइड पे है, ये लेफ्ट हैंड साइड पे आता है, ये अगर आर कॉन्फ़िगरेशन है तो ये एस कॉन्फ़िगरेशन, कॉन्फ़िगरेशन बदल जाता है और इसको हम वॉल्डन इन्वर्जन के नाम से जानते हैं। तो एस एन टू में नो डाउट वॉल्डन इन्वर्जन होता है, एस एन टू में वॉल्डन इन्वर्जन होता है नो डाउट। लेकिन एस एन वन में क्या होता है? अब एस एन वन में देखो क्या होता है, वहां पर पहले आपको जो भी सब्सटेंस दिया गया है ये एक से ज़्यादा स्टेप में, जैसे यहाँ मान लिया एक कार्बोकैटायन बनता है और उस कार्बोकैटायन पे न्यूक्लियोफाइल का अटैक होता है कार्बोकैटायन पे। अब यहाँ पर मजे की बात यह है कि न्यूक्लियोफाइल सेम साइड से भी अटैक कर सकता है और बैक साइड से भी अटैक कर सकता है। अगर ये न्यूक्लियोफाइल इसी तरफ से, क्योंकि ये कार्बोकैटायन बन गया, अगर ये न्यूक्लियोफाइल इसी तरफ से अटैक करता है तो इसे हम रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन कहते हैं, क्योंकि जहां से ग्रुप गया उसी साइड आ गया, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन। और अगर ये न्यूक्लियोफाइल बैक साइड से अटैक करता है तो अब आप देखो, पहचानो, यहां पर leaving group right hand side पे था, यहां पर न्यूक्लियोफाइल सेम साइड पे, तो ये हुआ रिटेंशन, ये रिटेंशन। लेकिन वहां उस कंपाउंड में न्यूक्लियोफिलिक राइट, जाने वाला ग्रुप राइट में था, आने वाला ग्रुप लेफ्ट में। ये है हमारा इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, यानी यहां पर भी वॉल्डन इन्वर्जन होता है एस एन टू में भी वॉल्डन इन्वर्जन होता है। वो अलग बात है कि एस एन टू में एक्सक्लूसिवली वॉल्डन इन्वर्जन, सिर्फ और सिर्फ वॉल्डन इन्वर्जन होता है, लेकिन एस एन वन में वॉल्डन इन्वर्जन भी होता है, रिटेंशन भी। तो इन तीनों में से हमारा करेक्ट ऑप्शन ये third option, both S N one and S N two reaction, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन रहेगा। समझिए एग्जामिनर को, एग्जामिनर बहुत मुश्किल नहीं है। एग्जामिनर ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं कि आपकी नॉलेज कितनी है, आपने कितना पढ़ा हुआ है, उस बेसिस पे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। समझिएगा इस बात को। अब आइए इस क्वेश्चन के ऊपर, which of the following is endothermic reaction. अब एंडोथर्मिक ये रिएक्शन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया। कार्बोक्सिलिक एसिड है, एल्कोहल है, यानी एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन है। अब पूछा गया है कि इनमें से कौन सी एस्टेरिफिकेशन एंडोथर्मिक। एंडोथर्मिक का मतलब हीट एब्जॉर्ब होना, यानी डेल्टा एच पॉजिटिव होना, इस बात को समझना जहां पर डेल्टा एच पॉजिटिव होता है। अब एस्टेरिफिकेशन अगर आप पढ़ते हैं तो वहां पर ना पॉइंट्स में कुछ नोट लिखे होते हैं। पहला नोट ये होता है कि esterification is exothermic in nature, exothermic होती है। तो एस्टेरिफिकेशन जनरली एक्सोथर्मिक होती है, लेकिन बस एक केस में एंडोथर्मिक होती है, और वो वहां जहां होता है फिनॉल, जहां होता है फिनॉल, और फिनॉल कहां है? फिनॉल यहां है। और अगर कम्युनिटी पोस्ट में जाके देख लेंगे आप, इन क्वेश्चन के गलत आंसर ज़्यादा हैं और सही जवाब बच्चों ने नहीं दिया है। तो ज़रा कोशिश कीजिए, कंसेप्ट को बेटर कीजिए, बार-बार चीज़ों को पढ़िए, और जो चीज़ें नोट में लिखवाई जाती हैं, मैं जब ऑफलाइन भी पढ़ाता हूँ या ऑनलाइन भी पढ़ाता हूँ तो आप बच्चों को यही बताता हूँ कि भाई ये कॉम्पिटिटिव के लिए इंपॉर्टेंट मार्क कर लो। अगर आप उन चीज़ों को साथ-साथ मार्क करके आ रहे हो ना, तो आपको किसी अलग से किताब की ज़रूरत नहीं है। अरे किताबें अपने आप लिखी जाएंगी, आपके पास लिखी जाएंगी, तो कोई क्या ज़रूरत है उन किताबों की। अगर आप सही ढंग से उन पॉइंट्स को समझ लेते हैं तो कुछ भी ज़रूरत आपको नहीं रहेगी। अच्छा ये देखिए, ये हमारे पास क्वेश्चन है, Predict the product when ethene is treated with Br2CCl4 followed by AgBr etc. और उसके बाद देन आगे भी इसमें क्वेश्चन था, आगे क्या था मैं एक बार इसको वहां पढ़ के बता दूं क्योंकि यहां पर ये सारा क्वेश्चन नहीं दिया गया। जस्ट वेट, अभी इसको वहां पे पढ़ के बता देते हैं कि क्या यहाँ पर जवाब रहता है। आ, जवाब नहीं, क्वेश्चन क्या है। ये था B R two C C L four वाला क्वेश्चन और कम्युनिटी पोस्ट में ये आपसे पूछा गया था। तो कहा गया है कि the product is treated with, इसके बाद रिएक्शन होती है जो भी बनता है उसकी C S three MgBr से और उसके बाद वाटर से। आपको बताना है कि यहाँ ये प्रोडक्ट क्या बनेगा। आपको अपना प्रोडक्ट यहाँ पे प्रिडिक्ट करना है कि क्या रहेगा। Ethanol, methyl ethyl ether, diethyl ether और ये है प्रोपेनॉल। यहाँ ये प्रोपेनॉल आपको गिवन है। अब देखो किस तरह से इसको किया जाएगा, किस तरह से किया जाएगा, देखते हैं जवाब क्या रहेगा। रिएक्शन, ऐसे जब क्वेश्चन आते हैं जहां सीक्वेंस पूरा करना हो तो रिएक्शन लिख के देखनी होती है। पहले आपको इथीन दिया गया है, ये ले लिया इथीन हमने, ये ले लिया यहाँ पर। अब इस इथीन के ऊपर B R two C C L four, simple B R two लिखा हो या B R two C C L four, इसका मतलब ये होता है कि पाई बॉन्ड टूटेगा, एक ब्रोमीन यहाँ और एक ब्रोमीन यहाँ, और इस तरह से ये डाई ब्रोमो यहाँ और यहाँ ये ब्रोमीन हमारे पास बनेगा। फिर आता है ए जी टू ओ का फंक्शन, इसको सिल्वर ऑक्साइड के साथ हीट किया, ए जी टू ओ हमारे पास ये होता है, this is A G two O. तो क्या होगा देखो, ए जी बी आर बाहर, ये हेलो एल्केन्स की रिएक्शन है Class 12th की, ए जी बी आर बाहर, ए जी बी आर बाहर, ये कार्बन ऑक्सीजन से, वो कार्बन ऑक्सीजन से, तो इस रिएक्शन के बाद ऐसा होगा कि हमारे पास ये साइक्लिक ईथर यहाँ पे फॉर्म होगा। ए जी बी आर बाहर, ए जी बी आर बाहर, कार्बन ऑक्सीजन से कनेक्ट, कार्बन ऑक्सीजन से कनेक्ट, और इस तरह से साइक्लिक ईथर बनेगा। और इस पे कहा है Grignard reagent C H three M G B R in dry ether. अब साइक्लिक ईथर पे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ये ऐसे क्वेश्चन तभी होंगे जब आपने इनको बहुत अच्छे से बार-बार रटा है, बार-बार याद किया है। तो क्या होता है देखो, ये बॉन्ड टूटता है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का एक्शन आपको आना चाहिए, ये ऑक्सीजन पे जाता है और ये इधर, और इस तरह से ये C H three C H two C H two O M G B R यहाँ बनेगा। वाटर का एक्शन होगा और वाटर का एक्शन क्या होता है, एम जी बी आर और ओ एच बाहर जाते हैं, एम जी बी आर और ओ एच बाहर जाते हैं, और ये हाइड्रोजन इस ऑक्सीजन पे चला जाएगा, और इस तरह से C H three C H two C H two O H propanol ये हमारे पास बनेगा। ऑप्शन नंबर डी प्रोपेनॉल हमारा करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे रहेगा। तो अगर आपने ध्यान से कम्युनिटी पोस्ट को चेक किया है, क्वेश्चंस को सॉल्व किया है, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम वहां पर आपसे पूछ रहे हैं। नॉर्मल क्वेश्चन तो हर एक बच्चा जानता है और वो क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत कम पूछे जाते हैं। ज़्यादा तादाद उन क्वेश्चंस की होती है जहां थोड़े से लीक के हट के होते हैं। आपको एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना पड़ेगा, तब आपके जवाब सही आएंगे। तो बच्चों इस तरह से आज मैंने इस लिमिटेड समय में जो क्वेश्चन बताए इनके आंसर को अच्छे से समझें, और कम्युनिटी पोस्ट में जो मैं रोज-रोज क्वेश्चन पूछता रहूंगा उन क्वेश्चंस को जल्दी से जल्दी करने की कोशिश किया करें। जो ना आए, डाउट आए, कमेंट में पूछें। हमारे चैनल पे जाएं, चैनल पे ऊपर टैब होता है कम्युनिटी पोस्ट का, वहां पे जाके आप इन क्वेश्चन को रोज चेक करते रहें। मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।